नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंशुमन नायक और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Indian Defence News की defence टॉक सीरीज में, जहां पर हम रोज नए नए defence updates के बारे में बात करते हैं। तो चलिए देर न करते हुए आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की पहली अपडेट super sukhoi की तरफ से। आप सभी जानते हैं कि अभी इंडियन एयरफोर्स की सुखोई फ्लीट को super sukhoi स्टैंडर्ड में अपग्रेड करने का प्लान किया जा रहा है और इसे अभी एचएएल की तरफ से इंडिजिनस सिस्टम के साथ super sukhoi स्टैंडर्ड में अपग्रेड करने का प्रपोजल दिया गया था, जिसमें कोई भी रशियन सिस्टम को भी इंक्लूड नहीं किया जाएगा। अभी के लिए इंडियन एयरफोर्स की करीब 150 सुखोई को super sukhoi स्टैंडर्ड में अपग्रेड करने का प्लान किया गया, जिसके लिए एचएएल की तरफ से एक एस्टिमेशन किया गया था और बताया जा रहा है कि इस पूरे अपग्रेडेशन प्रोग्राम को कंप्लीट करने के लिए हमको करीब करीब चार बिलियन डॉलर की जरूरत पड़ सकता है। अभी इंडियन एयरफोर्स और एचएएल के बीच इस प्रोग्राम को लेके बातचीत भी चल रहा है, जिसमें इंडियन एयरफोर्स की तरफ से super sukhoi में किए जाने वाले अपग्रेड्स को शॉर्टलिस्ट किया जा रहा है कि इसमें क्या-क्या सिस्टम को ऐड किया जाएगा और किन-किन सिस्टम को आगे चल के चेंज किया जाएगा। एचएएल के मुताबिक जो मेजर अपग्रेड्स होने वाले हैं वो इसकी सेंसर्स और इसके एवियोनिक्स में होने वाले हैं और सुखोई की कॉकपिट को भी कंप्लीटली नए तरीके से बनाने का प्लान किया जा रहा है, जो कि एक कंप्लीट मॉडर्न कॉकपिट सिस्टम वहाँ पे होने वाला है। एचएएल के मुताबिक अभी सुखोई में जो नए सेंसर्स वगैरह लगने वाले हैं और जो एवियोनिक्स लगने वाले हैं, तो वो एवियोनिक्स के मामले में हमारे super sukhoi को नियर 5th generation capability देने वाला है। एचएएल की तरफ से अभी इसमें एक और नई आईआरएसटी सिस्टम के साथ साथ उत्तम एएसआर रडार की मार्क थ्री वर्जन को इस्तेमाल करने का प्रपोजल दिया गया और अभी 2024 से सभी नए सिस्टम को एक प्रोटोटाइप में टेस्ट करना शुरू किया जाएगा, जिसके बाद फुल स्केल में सुखोई को 2026 से 2027 के बीच super sukhoi स्टैंडर्ड में अपग्रेड करना शुरू किया जा सकता है। अगला अपडेट इंडियन आर्मी की तरफ से है। आप सभी को पता होगा कि इंडियन आर्मी की तरफ से अभी अपनी पुरानी B M P two infantry combat vehicle को रिप्लेस करने के लिए future infantry combat vehicle tender को फ्लोट किया गया था। इसमें 1750 इन्फेंट्री कॉम्बैट व्हीकल खरीदे जाने वाले हैं, जिसमें अलग-अलग कन्फिगरेशन के साथ इन इन्फेंट्री कॉम्बैट व्हीकल को खरीदने का प्लान किया जा रहा है, जिसमें कुछ कॉम्बैट व्हीकल, कुछ ट्रूप्स कैरियर, कुछ एम्बुलेंस टाइप के व्हीकल यहाँ पे होने वाले हैं। अभी इस टेंडर में Russia की तरफ से भारत को अपनी बी एम पी थ्री व्हीकल को ऑफर किया जा रहा है। इसमें अभी रिमोट कंट्रोल वेपन स्टेशन भी मौजूद है। इन व्हीकल्स में एक हंड्रेड एम एम की मेन गन के साथ साथ एक थर्टी एम का कैनन भी मौजूद है और साथ ही इसमें एक seven point six two M की मशीन गन भी मौजूद है। Russia के मुताबिक ये एक बहुत ही पावरफुल इन्फेंट्री कॉम्बैट व्हीकल हो सकता है, जो कि हर तरीके की इन्फेंट्री सपोर्ट को प्रोवाइड कर पाएगा। अभी तक Russia की तरफ से क्लैरिफाई नहीं किया गया कि अगर उनकी इस व्हीकल को भारत खरीदने के लिए सिलेक्ट करता है तो आगे चल के वो इसको किसके साथ टाई अप करके भारत में मैन्युफैक्चर करने वाले हैं, क्योंकि इस टेंडर की रूल के मुताबिक इनको मेक इन india के अंदर भारत में मैन्युफैक्चर करना पड़ेगा। इससे पहले भारत में रशियन B M P two vehicle को भी टेक्नोलॉजी ट्रांसफर के साथ मैन्युफैक्चर किया जा चुका है और अभी हमारी ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड की तरफ से इसकी एक Upgraded वेरिएंट को भी डेवलप किया गया था, जिसमें पहले से इंडियन आर्मी को ऑफर किया जा चुका था और इसको भी लिमिटेड नंबर में इंडक्ट करके आर्मी की तरफ से टेस्टिंग भी किया जा रहा है, लेकिन लार्ज स्केल में इनको इंडक्ट किया जाएगा नहीं अभी तक क्लियर नहीं हो पाया है।
अगला अपडेट ड्रोन्स को लेके, और अभी जब भी हम ड्रोन्स के बारे में बात करते हैं तो आप सभी के मन में ये नॉर्मल ख्याल से आता होगा, क्योंकि आजकल आर्मी की तरफ से अपनी सर्विस में अलग-अलग तरह की रिक्वायरमेंट को देखते हुए अलग-अलग तरह के ड्रोन्स को धीरे-धीरे शामिल करने की कोशिश की जाती है। लेकिन आज हम जिन ड्रोन्स के बारे में बात करने वाले हैं वो बाकी सभी ड्रोन के मुकाबले थोड़े अलग तरह के ड्रोन्स होने वाले हैं। और ये जो ड्रोन है एक टेथर ड्रोन है और अभी ऐसे करीब 130 ड्रोन को खरीदने का प्लान किया जा रहा है और इसमें मेनली इलेक्ट्रो ऑप्टिकल और आयर पेलोड को इंटीग्रेट करने के लिए आर्मी के प्रपोजल दिया जा रहा है। ये एक फर्स्ट तक डील होने वाली जिसमें जल्दी जल्दी इसको फाइनल करने की कोशिश की जाएगी। अब बात करते हैं कि जो टेथर ड्रोन है ये नॉर्मल ड्रोन के मुकाबले क्या अलग है, इसमें क्या अलग चीज मौजूद है या बाकी ड्रोन के मुकाबले किस तरीके से अलग हो सकते हैं। अब जब भी हम किसी नॉर्मल ड्रोन की बात करते हैं तो आप सभी जानते हैं कि ड्रोन्स को हम लोग रिमोटली ऑपरेट करते हैं, यानी कि हमारे हाथ में रिमोट कंट्रोल रहता है और हम जैसे जैसे इनपुट देते हैं ड्रोन वैसे वैसे ऑपरेट करता है। और बेसिकली ड्रोन और रिमोट के बीच एक माइक्रोवेव बेस्ड कम्युनिकेशन सिग्नल बना हुआ होता है। लेकिन टेथर ड्रोन्स की बात करें तो इसमें ऑपरेटर और ड्रोन के बीच एक परमानेंट फिजिकल लिंक मौजूद रहता है, जिसमें एक केबल या तार के जरिए ऑपरेटर के साथ कनेक्टेड रहता है। अब इनको आर्मी की तरफ से साथ लॉन्ग टर्म सर्वेलेंस के लिए खरीदने का प्लान किया जा रहा है, क्योंकि नॉर्मली जो फिक्स्ड विंग ड्रोन्स होते हैं वो एक जगह पे होवर नहीं कर सकते और इसके बदले हम लोग क्वाडकॉप्टर का इस्तेमाल करते हैं या फिर मल्टीकॉप्टर का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन इनका जो एंड्योरेंस होता है वो 30 से 40 मिनट के बीच होता है। तो उस वजह से अभी टेथर ड्रोन्स को खरीदने की प्लानिंग की जा रही है, जिनको अगर सेम रोल के लिए हम लोग इस्तेमाल करेंगे तो ये कम से कम 6 घंटे तक एक ही जगह में उड़ान भर पाएंगे। इन ड्रोन्स को फुली ऑटोनोमस मोड में, सेमी ऑटोनोमस मोड में, मैनुअल मोड में या फिर रिटर्न टू होम मोड में इस्तेमाल किया जा सकता है। आर्मी के आरएफआई के मुताबिक जिस भी ड्रोन को सिलेक्ट किया जाएगा उसका वजन कम से कम 15 केजी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और इसमें कम से कम 6 घंटे तक ऑपरेट करने की क्षमता होनी चाहिए। 7 साल की सर्विस लाइफ के साथ साथ इसमें 1000 के आसपास लॉन्चिंग साइकिल भी होना चाहिए और इसका जो बैटरी पैक है उसमें कम से कम 500 के आसपास रिचार्ज साइकिल होना काफ़ी ज़रूरी है। अगला अपडेट Indian navy की तरफ से, और अभी Indian navy की तरफ से दिए गए डाटा के मुताबिक इस नए साल की शुरुआत से ही Indian navy की तरफ से Indian Ocean Region एक बहुत ही बड़ी एक्सरसाइज को शुरू किया जा रहा है, जो कि 10 दिन या 15 दिन नहीं बल्कि जनवरी से लेकर मार्च तक चलने वाली है। इस एक्सरसाइज का नाम theatre level operation readiness exercise है, जिसे Indian Ocean Region में चाइनीज नेवी को काउंटर करने के लिए कंडक्ट किया जा रहा है। और इसमें नेवी की तरफ से अपनी सभी मेजर वॉरशिप जिसमें डिस्ट्रॉयर से लेकर सबमरीन तक शामिल है, सभी को डिप्लॉय करके रखा गया है। और इस एक्सरसाइज में नेवी के अलावा हमारी आर्मी और एयरफोर्स के अलावा कोस्ट गार्ड भी शामिल रहने वाला है। इसमें अभी फुल स्केल की नेवल एक्सरसाइज को कंडक्ट करने के साथ साथ जंग जैसे हालात में सभी सेनाओं के बीच एक बेहतर तालमेल को बनाना और लॉजिस्टिक सप्लाई चेन को मेंटेन करने के लिए भी एक्सरसाइज को कंडक्ट किया जा रहा है। नेवी का कहना है कि इस एक्सरसाइज को भी अलग अलग स्टेज में करने का प्लान किया जा रहा है, जिसमें पहले फेज में हावर फेज रहेगा, दूसरे फेज में सी फेज रहने वाला है। और इसके अलावा नेवी की तरफ से भी एक अलग ही एक्सरसाइज को रिसेंटली कंडक्ट किया जा चुका है, जिसको 17 जनवरी से लेकर 22 जनवरी के बीच कंडक्ट किया गया था। इस एक्सरसाइज को आंध्र प्रदेश की काकीनाडा में कंडक्ट किया गया था और ये भी एक तरीके से ट्राई सर्विस एक्सरसाइज था, जिसमें नेवी के साथ हमारी आर्मी और एयरफोर्स भी पार्टिसिपेट कर रहे थे।
और इस एक्सरसाइज का नाम एम्फेक्स 2023 था, जिसमें मेनली नेवी की तरफ से कमांडो ऑपरेशन किया गया था और इसमें एम्फीबियस ऑपरेशन को कंडक्ट किया गया था। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।